आप सबने बहुत सारे posters, thumbnails, designs में कुछ इस type का glow effect देखा होगा और मैं भी इस type का glow effect अपने thumbnails, poster, designs में use करता हूँ तो आज के इस वीडियो में यही सिखाने वाला हूँ how to add glow effect लेकिन उससे पहले वीडियो को like कर देना और चैनल पे नहीं हो तो subscribe कर लेना तो glow effect देने के लिए हम use करेंगे PSCC app इस app से आप बहुत अच्छे तरीके से glow effect क्रेट कर पाएंगे तो चले चलते है PSCC app पे तो आपको इस app में आ जाना है और 19, 25, 1080p या जिस भी frame में आपको edit करना है वो frame आपको select करना है canvas देन आप लोग को इस layer के option पे tap करना है और यहां पे plus का icon पे tap करके and photo layer पे tap करके photo library पे tap करके आपको अपना background लेना है तो background जब आप लोग लेंगे तो एक चीज का आपको धियान में रखना है कि आपका background थोग सा dark color tone में होना चाहिए तब ही आपका glow effect अच्छे से आएगा तो यहां में मैंने कुछ brown dark brown type का background लिया है wood color भी आप लोग इसको बोल सकते हैं तो इसको मैं center में कुछ steps लगा कि यहां से done करूँगा और अभी हम लोग लेंगे अपना image जिस पे हम लोग को glow effect लगाना है तो वापस हम layer के option पे tap करेंगे प्लस का icon पे tap करेंगे photo layer and photo library देन अपना image लेंगे तो example के लिए मैंने एक gaming character लिया है यह किस game का है मुझे नहीं पता क्योंकि मेरे download में पढ़ा था तो मैंने इसी को ले लिया यहां से हम लोग done करेंगे इसको adjust करने के बादद हम लोग को देना है इसमें glow effect तो उसके लिए भी हम लोग को करना पड़ेगा इसका select pixel तो वह करने के लिए आप लोग को यहां पर टैप करना है ऊपर में आप लोग को यह option मिलते बहुत सारे तो यहां पर आप लोग को बना वाए square पे rectangle जो भी आप लोग इसको बोले नहीं से आप लोग को select pixel करना है दन लेयर को आप्शन पर जाना है एंड प्लस पर टैप करके empty layer लेना है यहां से डन करेंगे एंड उसके बाद यहां पर एंड टूल का एक option मिलेगा आप लोग उपर में इस पर टैप करना है देन एंप्टी लेयर में ही आप लोग को फिल एंड श्ट्रोक पर जाना है ताइप पे आप लोग को टैप करके इसको स्ट्रोक करना है एंड अभी आप लोग को जिस भी कलर का आप लोग को गलो देना है वहां पर आप लोग को select करना है जैस मैंने इसको फूल कर देता है and saturation को हलका सा मैंने बढ़ा दिया then यहां से आप लोग विर्थ भी स्लेक्ट कर सकते हैं मैंने 4px रख है यहां से डन करेंगे and वापस से हम लोग को इस वाले option पर जाना है जहां से अभी हम लोग इने पिक्सल किया है यहां पर आप लोग एक option मिलेगा extract कर देने इस पर आप लोग को टैप कर देना है तो आप कहीं तो भी आउट साड़ करेंगे तो डिसलेक्ट हो जाएगा कुछ इस टैप से यहां पर जो गौशन बलर देना है तो यहां पर जो गोशन बलर आप लोग देंगे यहां पर FX के option पर जाके यह आप अपने according के जएगा कि आपको कितना glow effect चाहिए तो अभी जो हमारा glow effect है वो अच्छे से आप लोग को पता नहीं चल रहोगा जब blood आप लोग बढ़ा रहे होंगे तो उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं यहां से पहले मैं इसको cut करता यहां पर linear dodge add कर देने आप लोग को देख सकते हैं अभी glow effect कितना ज्यादा आ चुका है तो यह देख सकते हैं अभी glow effect और ज्यादा आ चुका है एंड इसको और ज्यादा करने के लिए fx के option पर जाएंगे यहीं पर आप लोग को एक glow का option मिल जाता है बस glow के option पर आप लोग को tap करना है color आप लोग को same select करना है जो अभी color हम लोगों ने select किया था तो मैं वापस है यहां से color select कर लेता हूँ yellow वाला यहां पर देख सकते हैं अभी हम लोगा glow effect कितना जादा आ चुका है and blur radius को आप लोग बढ़ाएंगे यह blur का option मिलता है तो यह जो हमारा glow effect है यह देख सकते हैं यहां पर fade होना शुरू हो जाएगा edges पर एंड इसको कम करेंगे तो यह normal से वैसे हो जाएगा जैसे पहले था तो यह देख सकते हैं before and after आप लोगो पता लग रहा होगा तो मैं इसको कम कर लेता हूँ मैं इसको 1-2 के आसपास रख लेता हूँ then intensity भी आप कम ज्यादा कर सकते हैं then यहां से मैं done करता हूँ and अभी आप लोग देखेंगे यहां पे नीचे में भी हम लोग का glow effect आ रहा है जो कि हम लोग को नहीं चाहिए हम लोग को सिप उपर में ही glow effect चाहिए तो इसके लिए आप लोग को क्या करना है एंड टूल पर जायना है यहां पर आप लोग को एक fade का option मिलता बस इसको enable करना है then नीचे में बहुत चारे fade के option आप लोग को मिलते हैं तो आप लोग को कुछ इस step का fade option select करना है देन कुछ इसटेब से आप लोग को इसको अर्जस्ट करना यहां पर जैसे मैं कर रहा हूं यहां से डन करेंगे अभी हम लोगोग ने डूब्लि-केट लिएर किया था इसका रहाँ तो फिल एक रहा होगा तो ने अपने पोस्टर डिजाइंन पनील किसी में घ्लोग दे सकते तो अभी जो मैंने आप लोग को सिखा है यह तो glow effect ता बस एक ही पार था और इसी type की और भी glow effect आप लोग apply कर सकते हैं जो कि मैं आने वाले वीडियो में आप लोग को बहुत को सिखाने वाला हूँ तो इसके लिए आप चनल को subscribe करके bell icon को all पे कर लिजेगा वरना आप लोग miss